ये बहुत बड़ा प्रश्न है हर उस business owner के लिए स्मॉल स्केल business कर रहा है। लाख का Profit हो तो बीस हजार रुपए उसको मिलेंगे। अर्जुन की तरह समझ लीजिए, मैं धनुष बाण अच्छा चला सकता हूं, तभी आपकी कंपनी एक बिलियन डॉलर कंपनी बन पाएगी। और बहुत सारी कंपनी जो इस फॉर्मेट का इस्तेमाल करती हैं, ऐसे भी मेरे यहाँ एग्जाम्पल है कि वो मेरे पास पियोन के रूप में आया था, लेकिन आज वो व्यक्ति।
Mettas Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
तो दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों से यही बात कहूंगा कि मुस्कुराइए आप लोग लखनऊ में।
सर हम तो लखनऊ में ही हैं, आप लखनऊ आए हैं।
अच्छा अच्छा मैं लखनऊ आया हूं। <laughs> तो चलिए मैं मुस्कुराता हूं एक बार। और आज जिस विषय पर हम बात कर रहे हैं वो विषय एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। तो ये भी समझना जरूरी है कि जो एम्प्लॉयर्स हैं उनको कितनी salary मिलनी चाहिए या कितना पैसा वो अपने business से ड्राइव करें। मोस्ट ऑफ द टाइम एक स्मॉल स्केल business owner क्या सोचता है कि भाई मैंने business किया, मैंने प्रोडक्ट को डेवलप किया, मैंने business को रन किया, मेरी टीम ने मुझे सपोर्ट किया, सपोर्ट के बदले उनको salary मैंने पे कर दी, अब जितना Profit कमाया वो सारा मेरा Profit है और उसको मैं अपने घर ले जाने वाला हूं। ऐसा सोचने वाले एम्प्लॉयर कभी भी अपनी इंडस्ट्री में, अपने business में फास्ट ग्रोथ नहीं कर पाते हैं। क्यों नहीं कर पाते हैं? क्योंकि समझ लीजिए वो एक ऐसे पेड़ का निर्माण कर देते हैं कि उन्होंने एक बीज बोया, एक वो छोटा सा पेड़ बना और जैसे ही नए पत्ते आते हैं तोड़ के रख लेते हैं, फिर नए पत्ते आते हैं फिर तोड़ लेते हैं, मतलब नए पत्तों को पेड़ पर रुकने ही नहीं देते, तो पेड़ की ग्रोथ नहीं होगी। जो स्मॉल स्केल पर business चला रहे हैं ना, उनका एक ही सिद्धांत होता है, उन्होंने किया total sale minus total expenditure, जो भी खर्चा हुआ, बाकी बचा उनका, जो भी अमाउंट बचा वो उनका Profit है, और इस पूरे Profit को वो अपने घर ले जाते हैं। ठीक उस तरह से मैंने कहा पेड़ बढ़ता है, एक समय तक तो बढ़ते हुए देख लिया, उसके बाद रोज पत्ते उसमें से तोड़ लेते हैं जितने नए पत्ते आते हैं, उस पेड़ की कभी ग्रोथ नहीं होगी। तो एक एम्प्लॉयर की salary कितनी होनी चाहिए? एम्प्लॉयर जो सोचता है ना कि ये सारा Profit मेरा है, वो लॉस होने पर एक ही बात कहता है, पैसा मैं घर से लाया हूं। ज्यादातर पैसा कहां, कहां से आएगा लॉस होगा तो या तो लोन लेगा, बैंक से लोन लेगा, प्राइवेट लोन लेगा, फंड लेगा, इक्विटी लेगा, या घर से लेके आएगा। अब घर में पैसा कहां से आया था? आया तो उसी business से था ना, तो उसी business का वो पार्ट है। एक एम्प्लॉयर की salary कितनी होनी चाहिए, ये बहुत बड़ा प्रश्न है हर उस business owner के लिए स्मॉल स्केल business कर रहा है। वो सोचता है जितना पैसा मैंने कमाया वो सारे के सारी मेरी salary है, तो सारी salary उसकी नहीं होती, सारा अमाउंट उसका नहीं होता। अब एक ही कैलकुलेशन है इस बात को समझने की कि एक एम्प्लॉयर का कितना जो Profit है या कितनी salary उसकी होनी चाहिए। तो टोटल, इसके दो तरीके हैं कैलकुलेट करने के कि एम्प्लॉयर का अमाउंट कितना होना चाहिए, टोटल Profit का ट्वेंटी परसेंट वो अपने घर ले जाए। अब चाहे कंपनी को एक लाख का Profit हो तो बीस हजार रुपये उसको मिलेंगे, दो लाख का Profit है तो उसी रेशो में उसको मिलता रहेगा। ये एक ये फार्मूला है। और अस्सी परसेंट जो पैसा है वो उस business का है जो business में ही रहना चाहिए। अब यहां पर ना फ्लक्चुएशन बहुत ज्यादा है, कभी तो Profit बहुत ज्यादा होगा, कभी बहुत कम होगा, कभी लॉस भी होगा। तो वो कहेगा लॉस होगा तो मैं घर क्या लॉस लेके जाऊंगा? नहीं ना, लॉस अगर होगा तो उस लॉस को बियर करने के लिए जो अस्सी परसेंट रिजर्व उसकी कंपनी में था उसमें से भरा जाएगा। दूसरा तरीका क्या होगा कि सबसे पहले यह समझें कि आपकी कंपनी का हाईएस्ट salary पेड एम्प्लॉय कौन है।
फॉर एग्जाम्पल आपके यहाँ पर salary एम्प्लॉयड है, कोई बीस हजार में, कोई पचास हजार रुपए में, कोई सत्तर हजार रुपए में, कोई नब्बे हजार रुपए में। तो जो भी आपकी कंपनी का हाईएस्ट salary बेस्ड एम्प्लॉय है उसकी salary का बीस परसेंट और जोड़कर एक एम्प्लॉयर को अपनी salary विड्रॉ करनी चाहिए। ये सबसे टेढ़ा प्रश्न रहता है एम्प्लॉयर्स के लिए कि अच्छा मेरे पास तो हाईएस्ट एक लाख का एम्प्लॉय है, तो क्या एक लाख बीस हजार मैं कमाता हूं पचास लाख रुपए महीना, तो क्या एक लाख बीस हजार मेरी salary होनी चाहिए? यस, उसकी salary एक लाख बीस हजार ही होनी चाहिए। ये सबसे कड़वा है उन लोगों के लिए जो business में अच्छा Profit कमा रहे होते हैं। फाइन। इसीलिए अब जब मैंने कहा कि अगर मुझे मेरी कंपनी के सबसे हाईएस्ट salary पेड एम्प्लॉय का बीस परसेंट बढ़ा के लेना है, तो इसका मतलब मेरा उद्देश्य होना चाहिए कि मेरी कंपनी में हाईएस्ट पेड salary एम्प्लॉय आए। और हाईएस्ट पेड salary एम्प्लॉय आए कहां से? जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज मेरे पास हैं उनकी एफिशिएंसी को बढ़ाकर, उनकी काबिलियत को बढ़ाकर उनको अपग्रेड करें, ताकि उन एम्प्लॉयज को यह लगे कि भाई मुझे क्या जरूरत है कहीं और जाने की, जब मेरी योग्यता में इजाफा के करने के लिए ट्रेनिंग भी मुझे मिल रही है, मुझे सीखने का मौका भी मिल रहा है, और जब मैं चीजों को सीख जाऊंगा तो मेरे सीखने के आधार पर मुझे अपग्रेडेशन भी मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल, कई कंपनीज में मैंने देखा कि वहां पर कोई टेलीकॉलर व्यक्ति है, धीरे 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 वो टेलीकॉलिंग में expert हो गया तो वो टीम लीडर बन गया कि उन्होंने दस, पंद्रह, बीस, पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, जितनी कंपनी की जितनी कैपेबिलिटी है उतने एम्प्लॉइज को संभाला अच्छे से। और जिस दिन उनको लगा कि अब मैं इनको संभाल सकता हूं तो वो मैनेजर बन गया वहां का कि भाई मैं पूरे फ्लोर को मैनेज करता हूं। टेलीकॉलिंग के बाद में कई बार हर प्रश्न का जवाब उस व्यक्ति के पास होगा, वो अपनी टीम को बताता होगा, समझाता होगा, तो उसका अपग्रेडेशन होकर वो कंसल्ट कंसल्टेंट के रूप में बन गया। कंसल्टिंग जब करने लगा तो वो अच्छे अच्छे लीडर्स को ट्रेंड करके एज अ लीडर अपॉइंट करने लगा, तो कहीं ना कहीं उसका अपग्रेडेशन होने लगा। वो हर डिपार्टमेंट में शामिल है, चाहे मैं सेल्स की बात करूं, चाहे मार्केटिंग की बात करूं, चाहे एडमिन की बात करूं, चाहे बैक एंड की बात करूं, डिजाइनिंग की बात करूं। अगर एक व्यक्ति मान लीजिए कोई क्रिएटिव डिजाइनर है, वो इतना expert हो गया कि अब काम भी बढ़ गया, क्योंकि मैंने कहा जब काम बढ़ेगा तभी आपके आगे बढ़ने की अपॉर्चुनिटीज बढ़ेंगी। आज उस कंपनी के पास डिजाइनिंग की लगभग दस, पंद्रह, बीस डिजाइनिंग की जरूरत थी, अब उनको डिजाइनिंग दो सौ, तीन सौ की जरूरत पड़ रही है, तो नए नंबर ऑफ एम्प्लॉइज आ रहे हैं। तो वो एम्प्लॉय जो एग्जिस्टिंग था उसने अपने आप को अपग्रेड किया, अब वो बाकी लोगों को ट्रेंड कर रहा है कि हमारी कंपनी में कैसे काम होता है। धीरे धीरे करके वो मैनेजर्स को ट्रेन कर रहा है, फिर लीडर्स को ट्रेन कर रहा है, फिर टॉप लेवल पर आ जा रहा है। और बहुत सारी कंपनी जो इस फॉर्मेट का इस्तेमाल करती हैं कि हम सबसे पहले ग्रोथ की पॉसिबिलिटी उन लोगों को देंगे जो एग्जिस्टिंग हमारे एम्प्लॉइज हैं। जैसे जैसे वो आगे बढ़ते जाएंगे कंपनी की ग्रोथ होती जाएगी, उसी हिसाब से वो भी बढ़ते जाएंगे। तो समझ लीजिए एक ज्वाइंट वेंचर हो गया एक तरह से एम्प्लॉयर और एम्प्लॉइज के बीच कि हम मिलकर इस कंपनी को बड़ा करेंगे और आगे चलेंगे। कई बार तो ये भी देखा गया है कि कंपनीज में इस लेवल पर लोग आ गए हैं कि कंपनी की सेम यूनिट वो चला रहे हैं, मतलब एक तरह से कंपनी के पार्टनर, कंपनी के डायरेक्टर, कंपनी के इक्विटी होल्डर बन गए हैं।
आज मेरी कंपनी में देखें तो ज्ञान इंस्टीट्यूट में जो लोग एक एम्प्लॉय के रूप में काम कर रहे थे, आज मेरे सेंटर रन कर रहे हैं। Lot of examples are there. ऐसे भी मेरे यहाँ एग्जाम्पल हैं कि वो मेरे पास पियोन के रूप में आया था, लेकिन आज वो व्यक्ति हाईली एजुकेटेड भी हो चुका है, पढ़ाई भी कर चुका है अपनी, और आज वो ज्ञान इंस्टीट्यूट का सेंटर रन कर रहा है। एक ज्ञान इंस्टीट्यूट में एक स्टॉक मैनेजर के रूप में आया था, जितना भी स्टॉक हमारे स्टूडेंट्स के लिए machineries, equipments, tools, spare parts का रहता है, उसका मैनेजमेंट करता था। धीरे धीरे सीखने की चाहत थी उसके अंदर, फिर वो स्टोर कीपर बना, स्टोर कीपर के बाद वहाँ का मैनेजर बना, फिर यूनिट को संभालने लगा। आज उसकी फैमिली में तीन सेंटर्स वो अकेला इंडिविजुअली रन कर रहा है। और ऐसे भी इंप्लॉय जो उस समय पर टेलीकॉलर था और आज भी वो टेलीकॉलर है। ऐसे भी इंप्लॉय जो उस समय पर टीचर था, आज भी वो टीचर है। इसका मतलब दोनों का कॉम्बिनेशन होता है एम्प्लॉयर एंड एम्प्लॉय का, जिसके अंदर ग्रोथ पॉसिबिलिटी है, आगे बढ़ने की संभावना है, लर्निंग कैपेबिलिटी है, वही व्यक्ति लर्निंग करेगा, वही व्यक्ति लाइफ में आगे बढ़ेगा। तो मेरा ये आप सभी से कहना है, चाहे आप एम्प्लॉयर हैं या एम्प्लॉयज हैं, आपस में कोऑर्डिनेशन बहुत बेस्ट बनाएं। एक, एक लक्ष्य को हासिल करने के लिए ना एक मार्ग पर सभी लोग मिलकर चलें और यही मानकर चलें कि एक ही जगह ग्रोथ की संभावनाएं अपार है। मेरा एक training programme digital marketing agency में हो रहा था, तो मैंने देखा एक छोटी सी एजेंसी शुरू हुई दस बारह लोगों से, और दस बारह छोटी एजेंसी नहीं बोलते हैं, दस बारह लोगों से वो शुरू हुई, जिसमें डिजाइनर हैं, उसमें डिजाइनर के बाद में वीडियो एडिटर हैं, कंटेंट राइटर हैं, और जबकि हर व्यक्ति का एक अलग पैरामीटर है, कोई कीवर्ड पर काम कर रहा है, कोई किसी चीज़ पर काम कर रहा है, लेकिन उसके बावजूद उन सबने मिलकर सारी चीज़ों को और सीखा कि yes I know how to find out keyword, तो मैं क्रिएटिव डिजाइन करना जानता हूं। मतलब कहते हैं ना कि अर्जुन की तरह समझ लीजिए, मैं धनुष बाण अच्छा चला सकता हूं, तीर कमान अच्छा चला सकता हूं, लेकिन जरूरत पड़ी तो मैं गदा भी चला लूंगा, जरूरत पड़ी तो मैं भाला भी चला लूंगा। होते ना अस्त्र शस्त्र योद्धा, एक विषय के एक्सपर्ट और बाकी विषयों को करने के लिए तैयार। और जो ऐसी योग्यता अपने पास रखता है ना, उसकी ग्रोथ की संभावना होती है। नंबर ऑफ क्लाइंट्स उस कंपनी के पास बढ़ने लगे, तो उन्हीं लोगों के अंडर और नए ट्रेनी आ गए, उनको ट्रेंड किया गया, उनके साथ काम किया गया और वो लोग उनको मैनेज करने लगे। मैनेज करते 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 मैनेजर्स की टीम पचास लोगों की हो गई। तो सोचो नंबर ऑफ ट्रेनीज और नंबर ऑफ बेस एम्प्लॉयज की टीम कितनी बड़ी हो गई होगी। अब इसमें केवल एम्प्लॉयज का विजन नहीं, एम्प्लॉयर का भी विजन था कि उसने वो पावर दी कि मैं आपको पावर देता हूं, चीजों को सीखो और समझो। वरना कंपनीज का एक नियम होता है कि एक व्यक्ति को एक ही विषय में एक्सपर्ट करते हैं, दूसरा समझने नहीं देते, क्योंकि कहीं इसको दो चीज ना आ जाए, है ना। ये गलत धारणा होती है एम्प्लॉयर्स की। तो कोशिश करें कि आपके लोग सारी चीजों को सीखें, समझें और एक टीम बनाकर पूरे नेतृत्व के रूप में उसमें काम करें, तभी आपकी कंपनी एक बिलियन डॉलर कंपनी बन पाएगी। और इसी विजन के साथ जब आप सब काम करेंगे तो ग्रोथ की अपार संभावनाएं होंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट विषय के साथ, और धन्यवाद करता हूं कि आपने मुझे मुस्कुराने का मौका दिया, क्योंकि मैं लखनऊ में हूं।